चार NBC 24 देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अभिषेक। बिहार में लाखों लाख शिक्षकों की एक तरफ जहां बहाली हो रही है, दूसरी तरफ कई सारे सवाल उठ रहे हैं। ऐसे में फर्जियों का जमावड़ा लगातार देखने को मिल रहा है। फर्स्ट फेज की बहाली में कई सारी अनियमितता बढ़ती गई थी, इसको देखते हुए कई सारे फर्जी शिक्षक भी शामिल हो गए थे। लगातार आशंका जताई जा रही थी अभ्यर्थियों के द्वारा और ऐसे में इसको देखते हुए बीपीएससी आयोग ने टीम की गठन की और टीम को गठित करते हुए देखा जाए तमाम अनेक जगहों पर भेज दिया और लगातार जांच जारी है। ऐसे में फर्जी लगातार पकड़े जा रहे हैं। ऐसे में फर्जी शिक्षकों का जमावड़ा लगातार देखने को मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में जिस तरीके से जांचें हो रही है, इसको देखते हुए कई सारे शिक्षकों का थंब इंप्रेशन मैच नहीं कर रहा है। बीते दिनों लगातार जांचें जारी है, तो वहीं बीते दिनों से जिस तरीके से जांचें जारी है, कई सारे शिक्षक ऐसे हैं जिनका चार अटेम्प्ट में भी थंब इंप्रेशन नहीं मिल पाया है। ऐसे में फिर से एक बार जिस तरीके से जांचें जा रही है, इसको लेकर बड़ी खबर सामने निकल के आ रही है, जहां बिहार के मुजफ्फरपुर के करीब 26 शिक्षक ही जांच के दौरान पहुंच पाए हैं। ऐसे में 35 शिक्षकों को जांच के लिए बुलाया गया था पटना। बीपीएससी बिहार शिक्षक भर्ती के पहले चरण में नियुक्त हुए 35 में से 26 शिक्षक ही जांच के लिए मंगलवार को पटना पहुंचे थे। ऐसे में मुजफ्फरपुर जिले में थंब इंप्रेशन में कई बार के बाद भी मिलान नहीं होने पर इन शिक्षकों को पटना बुलाया गया था। इनमें एक शिक्षक ऐसे हैं जिन पर प्राथमिकी भी दर्ज है। चार बार के रिमाइंडर पर भी नहीं आने वाले शिक्षक पर बर्खास्तगी की कार्रवाई की गई है। दो और शिक्षकों को बर्खास्त करने के लिए लिखा गया है। इनमें एक शिक्षक जो बुनियादी विद्यालय है वो वहां के हैं। ऐसे में डोकरा सराय के आशीष कुमार भी नामजद है। ऐसे में दूसरे शिक्षक मुशहरी के विवेक कुमार बताए जा रहे हैं। हेडमास्टर ने कहीं ना कहीं इन शिक्षकों को लगातार गायब होने को लेकर डीईओ को रिपोर्ट दी थी। ऐसे में इसको देखते हुए खबरें आई, जिसके बाद यह बताया जा रहा है कि दोनों शिक्षक गायब है। बताया चले आपको कि बिहार में बीपीएससी लगातार कार्रवाई कर रहा है। ऐसे में 35 में से 26 शिक्षक ही जांच के लिए मंगलवार को पटना पहुंचे थे। तमाम शिक्षकों को बुलाया गया था, जिसमें 26 शिक्षक ही पटना पहुंचे। ऐसे में 9 शिक्षक गायब नजर आए। तो वहीं मुजफ्फरपुर जिले में थंब इंप्रेशन में कई बार के बाद भी देखा जाए तो थंब इंप्रेशन नहीं इन लोगों का मिला है। ऐसे में इसको देखते हुए इन शिक्षकों को पटना बुलाया गया था। इनमें एक शिक्षक ऐसे हैं जिन पर प्राथमिकी पहले से दर्ज है। ऐसे में बता दें आपको कि चार बार के रिमाइंडर पर भी नहीं आने वाले शिक्षक पर बर्खास्तगी की कार्रवाई की गई है। दो और शिक्षकों को बर्खास्त करने के लिए लिखा गया है। इनमें एक शिक्षक बुनियादी विद्यालय डोकरा सराय के आशीष कुमार है, दूसरे शिक्षक मुसहरी के विवेक कुमार बताए जा रहे हैं। तो वहीं हेडमास्टर ने इन लोगों के लगातार गायब होने को लेकर डीओ को रिपोर्ट लिखा था, बताया था कि जिस तरीके से ये दो शिक्षक हैं वो नहीं आए थे। ऐसे में दोनों पर कार्रवाई की गई है। तो वहीं दोनों को बर्खास्त कर दिया गया है। और भी कई सारे शिक्षक संदेह के घेरे में है। क्या कुछ होगा देखने वाली बात होगी। फर्जियों का जमावड़ा देखने को मिल रहा है, तो वहीं थंब इंप्रेशन क्यों नहीं मैच कर पा रहा है, ये बड़ा सवाल है। क्या ये सच में फर्जी शिक्षक है या फिर जेन्युइन कैंडिडेट हैं जो शिक्षक बन के कहीं ना कहीं कार्यरत हैं, लेकिन फरार क्यों चल रही है, ये बड़ा सवाल है। अगर फर्जी नहीं है तो फरार तो नहीं रहना चाहिए। लगातार जांचें जारी हैं। मुजफ्फरपुर से खबरें सामने निकल के आ रही है, जहां पर जांच लगातार शिक्षा विभाग और बीपीएससी करते हुए नजर आ रहा है। और भी तमाम खबरों के लिए एनबीसी 24 के साथ बने रहे। कैमरे के पीछे हमारे सहयोगी अमित हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।